कि नमस्कार सक्सेस स्पीक्स में आप सभी का स्वागत है जैसा कि आप जानते हैं कि हमारा ये शो एक प्रयास है सफलता का परयाय बन के उन प्रतिभाग्यों की कहानी को आप तक लाने का इनी कहानियों üç साल 2015 की सिविल सेवा परीक्षा में 27 अधान प्राप्ट किया इसके इलावा हमारे साथ हैं देश के जाने मेहमाने विशेशग्य एके मिश्रा हमारे साथ हैं भारत के कोने कोने से आए वो विद्यार थी जो सफलता का मूल मंत्र पाना चाहते हैं इसके लावा हमारे साथ हैं दो खास महमान पूलकित के माता-पिता आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है सबसे पहले मैं जानना चाह तो अच्छे विद्यारतियों में आपकी गिंती होती थी तो तो उस समय क्या सोचते थे क्या बनना चाहते थे या पेरेंस किस तरह से बोलते थे क्या बनना है और आपका खुद क्या विचार था तो किस तरह से वो सब शेप अप हुआ बच्पन में आधे इंडिया का सपना रहता है पाइलट बनने का तो मेरा भी जब छोड़े होते हैं तो हाँ प्लेन को उड़ते हो देखते हैं तो लगता है कि हाँ पाइलट बनेंगे लेकिन हाँ ऐसे कुछ स्टार्टिंग में कुछ कॉं जब हमने से इंड्या में होते हैं तो हर एक को कुछणा को चुनना होता है आगे जाने के लिए किसे आगे कहां जिंदगी बढ़े कि आ के तो डिफेरिंट तरीके होते हैं MBA के लिए जाते हैं कुछ लोग i.s के लिए चले जाते हैं उस समय भी बहुत सारे options होते हैं कि कहां पर IIT Delhi आपने बताया कि आप IIT Delhi से इंजिनिंग की पढ़ाई कर रहे थे, वो भी अपने आप में बहुत अच्छा करियर है, तो सिविल, सेवा और दोनों चीज़ों को कैसे बैलन्स किया? हमेशा से एसा मेरा मानना आया है, कि सिर्फ जो IMPACT है, जो भी मैं काम कररहा हूँ, उसका सिर्फ मेरे तक सीमित नहीं रहा चाहिए impact, उसका एक बहुत वाइड impact होना चाहिए, मैं हमेशा से चाहता आया हूँ कि मैं सब के लिए काम कर सेंग।, ना कि सिर्फ खुद के लिए का कर सकता है तो कितने ऐसे प्रतिशत बच्चे होते हैं जो इतनी अच्छी संस्थाओं से निकल कर आई-ए-ए-ए-ए-ए-पे-स किया सिविल सिवा परिक्षा की तयारी करते हैं नहीं अभी देखें कुछ सालों से जो अट्रेक्शन से उसमें काफी टैलेंटेड स्टूडेंट से निकल करके सिविल स्विसेज में आ रहे हैं अब एक बहुत बड़ा अट्रेक्शन बना हुआ है और एक बहुत अच्छी बात भी है कि जो सिविल सवेज जो जिसको कहा जाता है बैक्बोर अफ इंडियन अडिस्टेशन तो जितने अच्छे से अच्छे टैलेंटेड वर्टिकल्स डिसाइड हो जाते हैं कि कहां जाना है कैसे जाना है तो आम तरफ पर नहीं होता कि बच्छे खासकर कि इंजिनिरिंग में काफी पढ़ाई काफी टफ होती है तो वह बहुत डिसाइड नहीं कर पाते बड़ जो बच्छे अर्ली लेवल टाइम पे डिसाइड क पूछना चाहूंगा कि क्या सही अप्रोच होनी चाहिए कि अगर आप ग्राइजूशन कर रहे हैं और उस समय आप फैसला करते हैं कि आप IAS की तैयारी करना चाहते हैं तो बहुत सारे विद्यारती होंगे जो ग्राइजूशन करने के बाद IAS की परिक्षा की तैयारी एक चोटे या बड़े लेबल पर जितने टाइम निकाल पाते हैं उसको सुरू हो जाना चाहिए क्योंकि जो सिलेबस के नेचर है वो जेनर स्टडीज जो मेजर सेक्शन है वो टेन प्लस टू का सिलेबस है जो स्टुडेंट्स अभी अभी कुट्वेल पर पढ़ रहे होते हैं सिर्व उनकी वराइटीज को डेवलप करना होता है जो साइंस के स्टूडेंट्स हैं आर्ट्स है तो साइंस के भी पढ़ेंगे और ग्रेशन के दोरान जदी जागरुकता आ जाती है तो केंडिडिट के लिए बड़ा आसान होता है कि हम मारा करियर का सेलेक्शन हो चु के अपडेशन है बेसिक्स जो फंडमेंटल सको क्लेर करना सुरू करता है और जैसे ग्रेशन कंप्लीट हुआ लिवजजिटल वैटे तो वह एक्जाम देता है तो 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 यह तो यह तो सही तरीके से सही सोच समझ कर उसकी तयारी करें तो यह तो यह अपने एक्सपर्ट से कहूँगा कि हमारे गैस के साथ अपने सफर को आगे बढ़ाएं सर प्लीज कुछ ऐसी महत्पून जानकारिया प्रशन जो आप पुलकित से करना चाहेंगे प्लकित सबसे पहले आपको बहुत बहुत वदाई कि आपने कितना बढ़िया रैंक लिया आपने जो है पहले ही एटेम्ट में 490 रैंक प्राप्त किया 2014 के एक्जैम में और 2015 एक्जैम में आपने पूरे डिटर्मिनेशन के साथ चुकि आपको मैं काफी समय से जानता रहा ह जो डिटर्मिनेशन है इसको आपका मैंने देखा है कि आपने अपना 27 रैंक प्राप्त किया तो सबसे पहले में इसमें जानना चाहूंगा कि इस पूरी प्लैनिंग के दौरान में आपके परिवार की क्या भूम क्या रही तो इसलिए आपके पैरेंट्स क्या करते हैं और उनने किस प्रकार से आपको प्रेरीत किया रहा है उनके युगदान क्या रहा है जैसा कि मैंने पहले भी कहा था कि हम परिवार की ही चाया है तो परिवार का सबसे महत्वपूर्ण रोल रहा है तो उनी का ही है तो मेरी ममी जह हैं वो मैंस की senior lecturer है और मेरे बापा bank manager है तो अ maths में gold medalist थी तो उससे सीख मिलती है कि हाँ अप जो करें अच्छे से करें जैसे मेरे पापा है वो अपने officers organization के president है उन्होंने मुझे हमेशा सिखाया है कि सिर्फ अपने लिए काम ना करें सब के लिए जो आपके साथ हैं सब के लिए काम करें सब को साथ में लेकर चलें जैस अपने स्टार्ट की होगी करियर के तहरी उस दौरान में आप जब काफी early days में होंगे तो यह जो सीड है civil services में जाने का के करियर होगा तो इसके आपके माता या पिताजी ने दिया या दोनों ने मिलके दिया जादा जो drive थी वो मेरे पापा की तरफ से बहुत जादा थी कि हाँ इसी तरफ जाए ममी की तरफ से भी थी दोनों की तरफ से होती ही है क्योंकि पूरा परिवार का ही decision होता है वैसे तो जो परितारी के दौरान में बहुत सारे low moments भी आए होंगे जहां होंगे एक situation आएगा इन जीजों को आपने कैसे cover up किया और parents ने हाँ किस तरह से योगदान दिया इसमें काफी बड़ा योगदान है parents हमेशा से patient रहे हैं सबको पता है कि जहरी नहीं है कि यह पहली बार में हो जाएगा या दूसरी बार में हो जाएगा तो उन्होंने हमेशा कहाए कि आप जतना मेशा ममिवाबने कहा है सहारा दिया है कि आप अच्छे से पढ़िए बस बस मेहनत करिए result की चंदा मत करिए हमारे साथ इस्टूडियो में चुकिए आपके माता-पिता भी हैं लेवल हैं तो हम उनसे सवाल जानना चाहेंगे सबसे पहले आपको बहुत-बहुत क्या है तो आपने इसके दर क्या परतिबाद दिख किया क्या क्या इसके दर क्वालिटी थी जो अब बताना चाहेंगी मैंने शुरू से इसकी नेचर में देखा कि ये दूसरों की भलाई के लिए भी कुछ करना चाहता है और समाज सेवा के लिए भी कुछ करना चाहता है तो और दोनों को इसमें qualities determination और dedication भी बहुत रही है तो इसलिए ये toughest exam को भी crack कर सकता है तो इन qualities के साथ और सबके साथ मिलके चलने के लिए इन सबी बातों को देख कर मैं मुझे लगा कि ये आई-एस की तरफ बहुत आसानी से जा सकता है और crack कर सकता है त्यारी के दौरान में बहुत सारे इसके emotional situations भी आये होंगे और चुकि आप मदर है और आपके साथ ही रहे कर तैरी कर रहा था तो उसके दौरान में आपने उस situation को कैसे handle किया होगा और किस तरह से आपने इनकी मदद की काफी बार ऐसा हुआ है कि क्योंकि यह एक्जायम ही ऐसा है जिसमें बच्चे क्योंकि शौर्टी ना होने के कारण तो थोड़ा सा तो लगता है कि पता नहीं क्या होगा पर determination इसका इतना ज्यादा था कि कभी ऐसे बहुत ज साथ में जो आपने देखा कि इसको आई-एस बनाना है सबसे पहले तो मैं यह कहना चाहूंगा कि पुल्कित में मैंने सरूजे देखा है कि वह बहुत आर्ड वर्किंग लेकिन मैं इन सब बातों से अलग आपके सवाल से अलग दो बातें और कहना चाहता है एक पहली बात तो यह कि मैं उतना खुष हूं जितना बाइस साल का एक बेटे का बाप जब वो बाइस साल की उमर में आई-एस बन जाए तो वो खुष हो सकता है मैं इतना ज्यादा दूसरा कभी-कभी बहुत बार डिशोपेंटिंग मुमेंट्स आते थे मौक टेस्ट हो गए या पुल् वर कार्ड एंड ट्रस्ट इन गोड ट्रस्ट के साथ इन हमेशा गोड के लिए उस अधर आता है तो इसलिए मैं ने इसको यह पर्शू किया डेफिनेटली वर कार्ड ट्रस्ट इन गोड डेफिनेटली विल गट सक्सेस और जैट वाज़ ब्लेसिंग अग अलमाइटी अरिजन जो आप दोनों से इंस्पाइड होंगे कि माबाप का रोल कितना इंपॉर्टेंट होता है और घर में यह सिर्फ उलकीत का मिशन नहीं था बलकिए आप दोनों जो साथ में माबाप जो इसके साथ लगे रहे तो एक चली से यह तीनों का एक मिशन हुआ तो एक बार होंगे कुछ क्विक टिप्स और बहुत सारी जानकारी सिविल सेवा परीक्षा के बारे में हमारे खास कारिक्रम सक्सेस स्पीक्स में हर्मंगलवार सुबह नौ बजे डीडी नाशनल पर अब थोड़ा सा स्पेसिफिक सवाल लेते हैं जो कि जो फ्यूचर एस्परेंट्स को इंस्पाइर करेगा उसको गाइडिन्स देगा हम जिसे जेनर स्टडीज के प्रिपरेशन के बात करते हैं तो आपने जो अपने प्रिपरेशन है जेनर स्टडीज का उसने स्टार्ट अपने कहां से की और कैसे कैसे इसको मेचूर किया और अपने एक सफलता किया अपने को बढ़ाया है जैसे कि मैं अभी भी कहता आया हूँ, मेरा पूरा रिलाइंस ही न्यूस्पेपर और अनलाइन न्यूस पे रहा है बट कुछ बेसिक्स है उसकर प्रिवर्क किया होगा अपते हैं कि मैंने खुद को रखके देखा कि कोई बंदा जिसको काम नहीं मिल रहा है और रोटी के लिए तरस रहा है वह चाहता है कि वह काम करें लेकिन उसके पास वह स्केल्स ही नहीं है इसको समझने इसको इस प्रकार से अगर आप पढ़ेंगे अब खुद को रखेंगे तो अब देखें इसमें एक जो बहुत इंपॉर्टिन कोश्चन आता है कि सब्जेक्स वही हैं जो कि कोई भी स्टूरेंट 10 प्लस 2 में पढ़ता है और ग्रेशन में भी आकर पढ़ता है और वही सब्जेक्ट जो हैं उसके थोड़ी वराइटी जादा है और स्विल सर्विसेज में होता है तो अकिर अप्रोच में क्या डिफरेंस है जो आपने समझा अपने एक्जाम के दोरन में जिससे कारण से कोई कॉलिफाई करता है बहुत मेहनर करके बहुत लोग नहीं घ जितना जाद आप दिल से बढ़ेंगे दिल से समझेंगे जैसे इस बार का मैं एक्जामपल देता हूँ सवाल था कि अगर महात्मा गांधी नाशनल मुवमेंट के पार नहीं होते तो नाशनल मुवमेंट के जाता है तो यह सवाल आप नोर्मली नहीं देखेंगे किसी भी स स्टूड़ेंट्स को गााइड करने में कि आप पढ़ने के साथ सथ चिंतन करने क्या आदट डाली औट लिए टेनों का डेप धैलन्स वोगा जिसको ए वी देकिंग मैंट उ पिछिस को अ पम acceptance तो आपके बातों में साफ देख रहा है कि आपने उसे अपरोच को अपना एक बहुत कुरुशियल मैटर है इस एक्जाम के बारे में तो आपने पने टाइम को कैसे मैनेज किया लिए को बहुत ही जादा है तो आपको एक लिमेटेड समय में ही बहुत सारी चीज़े पढ़नी है तो इसमे इदेफाई करिये सबसे बहले कि आपका वीक अरिया क्या है त आप आप यह बताएं कि खासकर कि जो इन्टेव्यू है इसी मिस्टरी है इसमेन कोई established pattern नहीं है लेकिन हां कुछ general चीज़े हम निकाल सकते हैं उन general उन general चीज़ों में जहां तक मुझे लगता है वो थोड़ी आपकी maturity test कर रहे हैं वो टेस्ट कर रहे हैं कि आपका balanced opinion है या नहीं है कि आप एक ही चीज को आप multiple aspects multiple dimensions कि आप उसके समझ पा रहे हैं कि उसका impact किस किस पर क्या पढ़ रहा है राद यह सोचने की वज़ा है कि आपका बस एक ही चीज़ पर क्या impact है वो यह नहीं चाहते है तो जो भी answer है उसको सो करने की इच्छा शक्ति है जैसे अगर कोई person है वो interview में जाकर डल बैठा है और वो excited या not exactly excited बट enthusiastic होकर अगर वो answer नहीं दे पा रहा है तो ऐसा लगेगा कि वो काम के प्रती कैसे enthusiasm दिखाएगा वो अपने काम को अच्छे से कैसे लेगा तो कोशिश करिए कि अपना curiosity दिखाएगे और enthusiasm दिखाएगे और डरेन अगर कोई सवाल नहीं आता है तो वो factual knowledge का सब एक्जाम नहीं है यदि आप अपनी पूरी अपनी अपनी personality को अपको assess करने के लिए कि जो एक success के लिए कि आपके अंदर वो क्या qualities है self assessment करने के लिए जो आपको finally successful बनाया और आप इस मुकाम तेक पहुँच पाए तो वो बताई कि अपकी quality क्या है I think जो भी मैं करता हूं वो पूरे दिल से करता हूं अगर में को कोई काम पसंद नहीं आ रहा है तो मैं इसको बिलकुल अच्छे से नहीं गर पाऊंगा Self motivation मतलब Self motivation बहुत हाई रहती है अगर आप अच्छे कामों के लिए आप पढ़ना चाहते हैं तो And all चीज की curiosity levels हाई रखिए हमाल आप कहीं पे चल रहे हैं Normally भी आसपास आपने बहुत हाई चीज़ें observe कर सकते हैं तो अपने mind को dull मत होने चीज़ें Curious रखिए हर चीज से सीखिए बहुत आगे रिख जाएगा Very good आपकी उमीद है कि जितने भी audience आपको सुन रहे होंगे उनको काफी love मिलेगा बहुत बहुत हन्यवाद Success Speaks में यहाँ हमें लेना होगा एक छोटा सा break आप कहीं जाएगा नहीं मिले सिविल सेवा परिक्षा के सफल परिक्षा आर्थियों से और जाने उनकी सफलता के राज Success Speaks के साथ हरमंगलवार सुभा नौ बजे डीडी नाशनल पर बहुत सारे टिप्स आप लोग ने दिये और हमारे साथ हमारे students भी हैं जो देश के कोने-कोने से आएं और आप से और पुलकेट से बहुत सारे questions पूछना चाहते हैं से लिए उनकी तरफ रुक करते हैं हमारे audience की तरफ सब मेरा question यह है कि हम जब भी किसी mains में कोई answer attempt करते हैं तो हमारे पस bookish language तो बहुत सारी होती है कि हमारे पस content बहुत सारा है वह हम लिख सकते हैं बट issue यह है कि जब हम answer कर रहे हैं as a UPSC point of view तो हमारे जो answer होते हैं वह सारे point of view को cover करने चाहिए for example just administration या फिर बाकी चीज़े या politics की view point तो हम answer कैसे करे as mains में यह मेरा question यह मेरा question यह साथ मिलता है साथ मिनट में तुम्हें को पढ़ना है उसको सोचना है उसका answer क्या होगा उसको form करना है किस तरीके से लुख होगे तुम और फिर आंसर लिखना भी है इस आपनी अनसर लिखो अपनी अनसर लिखो अपनी अनसर लिखो अपनी अनसर में जितने भी मुल्टिपल परस्पेक्टिफ जालोगे mostly काफी सारे कुश्टिन आपसे ऐसे होते हैं की elaborate, analyze, elucidate तो जितने जादा point of views डालोगे उतना बेटर है, हर एक अंगल से लिखो जैसे आपने गगा हुद economic angle से लिखो, social angle से लिखो, political angle से लिखो, economic पूश एंपन से लिखो इन मेंस हाँ इन्टर्नेशनली रेलेशनशिप जो भी है वो करेंट पर बेस्ट है जो चीजे आपकी अखबार में आप लगाता है डिसकेशन में सुन रहे हैं जो भी चर्चे में आ रहे हैं तो उसके अकॉर्डिंगली उनसे सब टॉपिक्स लेट आगे अधियन करना कि अब प्राइम मिनिस्टर जो हैं बार बार किसी कंट्री को विजिट करें तो फोकस क्या है वो अगवारों में बार बार इसी जो आप बार पर देखेंगे भी चबते हुए तो जितना भी आप इसको चुरेंट और इसको अपकर रिलेवन्टेटी करेंगे उतना ही समें अ बार बार इसको जो बार इसको पर देख आखेंगे लुट अपर इसको कि अब आप इस ताम पर पर पिले फुर यह से इंपॉसिबल हो गया है तो जब भी फिर्स पॉल जो हम कम से कम मैं अपना एक्सीरेंस पताता हूं तो मैं कम से कम पूरे दिन हर और उस में 3-4 गंते जर तो जब भी आप न्यूस्वेपर बढ़ रहे हैं, कोच चीजों का ध्यान रखेगा, जैसे आपने कोई बड़ा सा आर्टिकल पढ़ा, तो आप अपने माइंड में आर्टिकल पढ़ने के बाद उसको इपर समराइज कर लिजे, कि आपका टेक अवे क्या है उस आर्टिकल से, यह सोचिए कि आपके उपर, आपके बास कोई सवाल आ गया, तो उसका आंसर कि आप पॉइंट्स बना के रखें अपने माइंड में, अच्छा कि यह सवाल आता है, तो यह पॉइंट में लिखका रहूंगा है, तीन पॉइंट्स है, यह मेरा टेक अवे है इस आटकल से, त दूसरी चीज़ रहा हैं, तो काफी सारी टर्म्स हैं, जो इलाबरेट नहीं की होती हैं, उसमें, उनको आप गूगल कीजिए उसी टाइम पर, गूगल और विक्रिपेडिया, तीसरी चीज़, आप चाहते हैं कि उनसे नोट्स बनाने का आपका है, तो बहुत ब्रीफ रख कुछ success mantras, अगर मैं जानना चाहूं हमारे students के लिए, तो क्या देना चाहेंगे aspiring candidates के लिए, दिल से पढ़ाई करें, अच्छे purpose के लिए पढ़ाई करें, और पूरा अपना dedication मनाई रखें, हार ना माने, ये ना सोचें कि बहुत बड़ा exam है, मैं कैसे कर पाऊंगा, ये सोच अगले हपते इसी समय पर आपसे होगी फिर मुलाकात, तब तक के लिए नमस्कार, गुडबाई अगले हाई